अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोग को Urdu की पाँचवीं जमात सबक तेरह में दिए गए सवालों के जवाब बताने जा रही हूँ। सबक तेरह शरारती गुड्डू, ये मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ, इसके अल्फाज के माना भी बता चुकी हूँ। अब आगे हम मंदरजा ज़ैल सवालात के जवाब देखेंगे। सवाल नंबर वन, गुड्डू मिजाज के एतबार से किस तरह का बच्चा था? जवाब, गुड्डू मिजाज के एतबार से शरारती बच्चा था, वो बहुत ही शरारत करता था। सवाल नंबर टू, वह अपनी अम्मी और अब्बू का कहना क्यों मानता था? जवाब, वह अपनी अम्मी और अब्बू का कहना इसलिए मानने लगा था क्योंकि उसके, उसे अपनी गलती का एहसास हो गया था। पहले वो अपनी अम्मी और अब्बू का कहना नहीं मानता था, मगर जब उसे अपनी गलती का एहसास हो गया तो वो अपनी अम्मी और अब्बू का कहना मानने लगा। सवाल अब है सवाल नंबर थ्री, उसका हाथ किस वजह से ज़ख्मी हो गया था? जवाब, उसका हाथ पतंग की डोर से ज़ख्मी हो गया था। सवाल नंबर फोर, गुड्डू की अम्मी ने उसे गले से लगाकर प्यार किस लिए किया? जवाब, गुड्डू ने सच्चे दिल से तौबा किया और आज के बाद किसी को तंग न करने का वादा किया, इसलिए गुड्डू की अम्मी ने उसे प्यार से गले से लगाकर प्यार किया। अब आगे है मंदरजा ज़ैल अल्फाज के वाहिद अल्फाज लिखे। यहाँ कुछ अल्फाज दिए गए हैं, उसका हमें वाहिद अल्फाज बनाना है। बच्चे, बच्चा, आदतें, आदत, नज़रें, नज़र, मवाका, मौका, वाहिद अल्फाज मौका, तकालीफ, तकलीफ़, वाहिद अल्फाज तकलीफ़, वजूहात, वाहिद अल्फाज वजह। सबको अच्छे से अपने नोटबुक पे नोट कर लेना और अच्छे से सबको याद कर लेना। खुदा हाफिज़।